ये मायावती को आप बीजेपी के एजेंट कैसे दिख गए?
तो नजर नजर का फर्क है।
उनकी नजर में सच्चाई थी।
ये तो देश की जनता जानती है कि अगर संघ से और भाजपा से किसी को भी गाली पड़ती है तो मुझसे ज़्यादा भारत में किसी और को नहीं पड़ती।
तो फिर इसके पीछे की वजह क्या रह गई? देखिए, सब लोग उस समय चकराए थे, क्या पार्टी के भीतर भी तो कहीं कुछ लोग ऐसा विश्वास नहीं करने लगे हैं?
आपका मतलब कांग्रेस में?
जी,
अब मुझे तो नहीं लगता।
बीजेपी में आप सोच रहे थे, मैं पूछ रही हूँ कि बीजेपी,
नहीं, ऐसा कुछ नहीं।
आपको लगता है मायावती का ये बयान, उसके बाद उनका छिटक जाना, मैं अकेले चुनाव लड़ूंगी, ये mahagathbandhan को सबसे बड़ा झटका है जो कोशिशें चल रही थी?
नहीं, ऐसा नहीं है। थोड़ा सा मैं बताना चाहता हूँ, हमेशा गठबंधन की राजनीति में या तो चुनाव साथ-साथ लड़ें और फिर अलायंस हो जाए, ये एक फॉर्मेट है। दूसरा है, जैसे हम लोग 2004 में अलग-अलग पार्टियां अलग-अलग चुनाव लड़ी और फिर यूपीए अलायंस हुआ और कॉमन मिनिमम प्रोग्राम के आधार पर हम लोग सरकार 10 साल तक चलाई सफलता के साथ। जनता पार्टी का उदाहरण मैं आपको देता हूं, 77 में पूरे देश में ये माहौल था कि शायद दूसरी पार्टी चुनाव नहीं लड़ पाएगी। सभी राजनीतिक दलों ने मिलकर गठबंधन किया, जनता पार्टी बनाई, चुनाव लड़ लिए और पूरे उत्तर भारत में स्वीप किया। गठबंधन कब होना चाहिए, कैसे समय होना चाहिए, ये सब एक टाइमिंग का सवाल है।
तो गुंजाइश आपको अभी भी चुनाव पूर्व
निश्चित नेशनल लेवल पर मुझे तो पूरा विश्वास है कि वो सब लोग और वो सब पार्टियां जो मोदी जी और अमित शाह जी की जोड़ी से त्रस्त हैं, जिसमें भाजपा के कई नेता भी शामिल हैं, वो और दूसरे सारे दल वो एक होंगे और मिलकर चुनाव लड़ेंगे।
नहीं, क्योंकि उत्तर प्रदेश में आप मिले समाजवादी पार्टी से, लेकिन उसके बावजूद भारतीय जनता पार्टी ने वहां पर ऐसा प्रदर्शन किया कि सरकार बन गई। मायावती जब मिली समाजवादी पार्टी से, यानी बीएसपी और समाजवादी पार्टी का जब गठबंधन हुआ, कुछ सीटों पर ही सही अंडरस्टैंडिंग जो हुई, उसका नतीजा दिखा कि बीजेपी का कैंडिडेट हार गया। इसीलिए मायावती का जाना एक बड़े ब्लो के तौर पर दिखता है।
पहली बात तो यह है कि मायावती जी कभी उपचुनाव नहीं लड़ती, उनकी बहुजन समाज पार्टी कभी उपचुनाव नहीं लड़ती। तो ये जो उपचुनाव थे उसमें गठबंधन स्वाभाविक था और समाजवादी पार्टी, कांग्रेस और बीएसपी और कांग्रेस ने भाजपा को हराने के लिए निर्णय लिया और हरा दिया। यही जो शुरू से हम कहते आए हैं कि मोदी जी और पूरी मीडिया ये कहती है कि अभूतपूर्व बहुमत मिला है, मैंडेट मिला है मोदी जी को, ऐसा नहीं है। केवल 31% के के वोट पर वो अपनों को कंप्लीट मैंडेट मानते हैं। तो इसमें ये इलेक्टोरल इलेक्टोरल पॉलिसी politics का और पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में फर्स्ट बियॉन्ड द पोस्ट का जो प्रिंसिपल है उसमें सब होता है।
मायावती जी को लेकर मन में द्वेष रह गया है?
बिल्कुल नहीं, मैं हमेशा उनकी इज्जत करता रहा हूँ।